Everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रही हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे और अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। हम सब भी मज़े में हैं। और लास्ट ही वीडियो में मुझे किसी ने पूछा था कि आप स्टैंड मिक्सर में कैसे घी बना लेते हो, तो वो आप बताना। एंड कोइंसिडेंटली मेरे को घी बनाना ही था, तो मैं आपके साथ छोटा सा प्रोसीजर है शेयर कर देती हूँ। तो घी जो है, ये जो पतीला है ये तो आज का फ्रेश मलाई है, वो मैंने डाल दिया है। और वैसे मैं फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ, और जब मुझे ये होता है कि मेरे को कल घी बनाना है तो रात को मैं वो फ्रीज़र में से फ्रिज में मूव कर देती हूँ कंटेनर, एंड नेक्स्ट डे फिर मैं उसका घी बना लेती हूँ। अब स्टैंड मिक्सर में आपने देखा मैंने पैडल वाला हुक लगाया है और इसके बाद बस मैं इसे चला देती हूँ। पहले ऐसे ड्राई ही चलने देती हूँ और उसके बाद जब ये इस तरह का गाढ़ा हो जाता है ना कि घी बनाते हुए एक ऐसी स्टेज आती है जब बिल्कुल पानी उसमें नहीं दिखता, सारा इकट्ठा हो जाता है, तब मैं उसमें आजकल जैसा टेम्परेचर है और गर्मियाँ होती हैं तो ठंडा पानी डाल देती हूँ। आगे जब सर्दियाँ होंगी तो टैप वाटर जैसा गर्म होता है ना, उतना गर्म, गैस पे करा हुआ गर्म नहीं, तो उस तरह का पानी डाल देती हूँ। और बस ये थोड़ी देर में ही मक्खन छूट जाता है और इसको फिर मैं ड्रेन करके क्लीन करके पका लेती हूँ। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बड़ा ही अच्छा सा हेल्दी सा केक, और ये केक बनेगा गेहूं के आटे से। और इसके लिए मैंने ले लिया ये बटर, तो ये हाफ अ कप बटर है, सॉल्टेड अमूल वाला बटर है, और ये मैंने पिघला लिया था माइक्रोवेव में। इसके बाद मैंने डाल दिया यहाँ पे शुगर, तो मैंने तो शुगर ऐड करी है, इसकी जगह आप डेफिनेटली जैगरी पाउडर ऐड कर सकते हो। प्लान मेरा भी यही था कि मैं जैगरी पाउडर ऐड करूँगी, बट मेरे को जो चीज़ें ऐड करनी होती है ना वो मैं सामने प्लेटफॉर्म पर रख लेती हूँ, वो मुझे दिखा नहीं तो रेसिपी करते वक्त वो मेरे दिमाग से निकल गया। इसके बाद मैंने ले लिया यहाँ पे ओवर राइप बनानास, तो ये थोड़े से छोटे ही बनाना है, बहुत बड़े बड़े नहीं हैं, और ये साढ़े तीन निकले, तो एक तरह से आप तीन नॉर्मल साइज़ के बनानास ले सकते हो। और इसके बाद इसको अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। आप इसे मिक्सी में भी प्योरी कर सकते हो, बट वो मत करना, उससे कभी-कभी ना कलर डार्क हो जाता है। इस तरह पटेटो मैशर से ही मैश कर लें तो कलर फिर ठीक बना रहता है। तो मैंने यहाँ पे बटर लिया था, आप इसकी जगह ना घी भी ले सकते हो, और वेजिटेबल ऑयल जो होता है जिसमें ज़्यादा खुशबू नहीं हो, टेस्ट नहीं हो, वो भी आप ले सकते हो। अब अच्छी तरह से मैंने बटर और चीनी को मिक्स कर लिया था। आप जैगरी पाउडर ले सकते हो, ये हाफ कप लिया था मैंने। और इसके बाद जो प्रोसीजर चल रहा है बिल्कुल वैसे ही आप स्टेप फॉलो करें। बनाना का जो प्योरी जैसा है ये डाल करके इसको अच्छी तरह से फेंट लेना है, जब तक इसका कुछ भी अगर लम्प वम्प है तो वो ना दिखे। थोड़ा बहुत रहने से तो ठीक लगता है, टेक्सचर आता है, पर ज़्यादा ही मोटे मोटे चंक्स होंगे तो फिर मज़ा नहीं आता। इसके बाद फिर मैं इसमें छलनी लगा रही हूँ, क्योंकि जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट हैं वो मैं छान करके ऐड करूँगी। आप ड्राई इंग्रेडिएंट एक अलग बर्तन में भी छान सकते हो। मैंने हाफ अ कप वाला मेजरमेंट ले लिया है, तो चार बार गेहूं का आटा मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, यानी कि इन टोटल टू कप मैंने गेहूं का आटा ऐड कर दिया। आप इक्वल अमाउंट में मैदा भी ले सकते हो, फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हो, और चाहें तो आधे गेहूं के आटे को रागी फ्लावर से रिप्लेस कर सकते हो।
इस केक में हम अलग से कोई भी rising agent as in yogurt, vinegar या तो अंडा वंडा नहीं डालेंगे। वैसे भी मैं तो एगलेस Baking ही करती हूँ। ऐड किया है मैंने one teaspoon baking powder and उसका half one fourth like half a teaspoon baking soda. हमेशा फ्रेश बैच का ही baking powder and baking soda add करें। ये छोटा सा मिस्टेक भी कभी कभी अच्छे रिजल्ट नहीं देता है। फिर वन टीस्पून मैंने यहाँ पे सिनेमन पाउडर ऐड किया है। तो आपको अलग से कोई एसेंस वगैरह फ्रेगरेंस डालने की ज़रूरत नहीं है, सिनेमन से ही बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अलग से आपको वनीला या ये वो डालने की ज़रूरत नहीं है। तो अब ये हो गए हमारे सारे ही ड्राई इंग्रेडिएंट्स रेडी। इसको अच्छी तरह से छान लेंगे। मिनिमम वन टाइम ज़रूर से छाना कीजिए आपके ड्राई इंग्रेडिएंट्स को। दो तीन बार कर लें तो फिर वो बेटर रिजल्ट देंगे। छान लिया है, कुछ ऊपर छन्नी में बचता है तो उसे ज़बरदस्ती ना छानें, उसे डिस्कार्ड करें। और अब इसको अच्छी तरह से मैं मिक्स करूँगी। इसमें बैटर बनाने के लिए थोड़ा सा लिक्विड जाएगा, तो लिक्विड मैं रूम टेम्परेचर का मिल्क यूज़ कर रही हूँ। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप देती हूँ, जो फ्लावर होता है ना, ऑल पर्पज़ फ्लावर, मैदा जिसे बोलते हैं, अगर आप उसका इस्तेमाल कर रहे हो Baking में तो वो है ना कम लिक्विड अब्जॉर्ब करती है। तो कोई भी रेसिपी में आपको मैदा दिया हुआ है लेकिन आपका मन नहीं है मैदा यूज़ करने का, आप गेहूं का आटा या कोई और ग्रेन यूज़ करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली उसको रिप्लेस कर सकते हो अपनी विश के हिसाब से। फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हो मेजरमेंट को या कम्प्लीटली रिप्लेस कर सकते हो। लेकिन फिर आपका जो भी लिक्विड आप यूज़ कर रहे हो, जैसे यहाँ पे मिल्क यूज़ हो रहा है ना, आ, पानी भी या बटर मिल्क भी जो भी आप यूज़ कर रहे हो, उसका प्रोपोर्शन बदल जाएगा, क्योंकि जो मैदा होती है वो कम लिक्विड अब्जॉर्ब करती है, जबकि गेहूं का आटा तो बहुत सारा लिक्विड अब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस रेसिपी में एक्चुअली आपको हाफ़ कप से लेके थ्री फोर्थ कप तक का लिक्विड जाएगा अगर आप मैदा इस्तेमाल कर रहे हो। पर अगर आपने गेहूं का आटा मेरी तरह इस्तेमाल किया है तो थोड़ा एक्स्ट्रा मिल्क जाएगा। जो इसकी कंसिस्टेंसी है उसको ध्यान रखें, वो कंसिस्टेंसी आपको चाहिए। तो मैंने यहाँ थ्री फोर्थ कप से भी ज़्यादा, close to one cup milk मिला दिया है एंड मैं कंसिस्टेंसी चेक कर रही हूँ, ऐसा थिक बैटर बनना चाहिए। तो इसके लिए आपको जितना मिल्क लगे उतना मिला सकते हो। बस आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए। कुछ केक थिक बैटर से बनते हैं और कुछ सैटिन लाइक कंसिस्टेंसी में बनते हैं, तो आप कंसिस्टेंसी देख करके फिर लिक्विड का अंदाज़ा लगाएं तो ज़्यादा आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके बाद मेरा ये जो फ्लूट मोल्ड है इसको रेडी कर लिया है और ये मायर का है, इट्स वेरी नाइस। मुझे इसमें टी टाइम केक बनाना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने इसके अंदर बैटर ऐड कर दिया है, उसको टैप कर लिया है सो दैट एयर बबल निकल जाए और इसके बाद इसको करेंगे थोड़ा सा गार्निश।
इसको टॉप कर सकते हो आप जैसे दिल चाहे आपका। इसमें थोड़े से आप जो बनाना है उसका स्लाइस लगा सकते हो वर्टिकल चाहें तो मेरी तरह बादाम लगा लीजिए, बादाम को कूट करके लगा लीजिए, वॉलनट्स डाल लीजिए, चोको चिप्स डाल लीजिए, जो आपका दिल चाहे वो आप मिला सकते हो। पहले मैं थोड़ा सा डेकोरेट कर रही थी बट फिर मुझे लगा बहुत टाइम लग जाएगा। और एक्चुअली जब आप wet and dry ingredients cake में मिक्स कर देते हो तो बहुत ज़्यादा वेट नहीं कराना चाहिए, तुरंत उसे Baking पे रखें। तो इसे मैंने फिर जो आमंड्स है वो स्कैटर ही कर दिए और इसके बाद इसको बेक करेंगे 180 डिग्री, प्रिसाइसली 175 डिग्री सेल्सियस पे 30 से 35 मिनट के लिए। एक बार चेक कर लेना लास्ट में टूथपिक क्लीन आ रही है तो इतना टाइम चलेगा, मेरा भी इतनी ही देर में हो गया था, but every oven is different, तो देख लेना आपको ज़रूरत लगे तो लास्ट में टूथपिक चेक करने के बाद 2-4 मिनट और रख सकते हो सेम टेम्परेचर पे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैंने गोविंदभोग राइस मंगाया है, तो समबडी आस्क्ड मी कि गोविंदभोग राइस क्या होता है। It's a variety of rice and ये शॉर्ट ग्रेन राइस होता है, बहुत एरोमेटिक होता है, तो इसकी khichdi खीर वगैरह बहुत टेस्टी बनती है। तो अब ये आया ही था तो मेरा दिल चाहा कि मैं khichdi बना लेती हूँ। तो मैं आज बंगाली क्विजीन से इंस्पायर्ड Dinner बना रही हूँ, एकदम सेम नहीं बना रही हूँ क्योंकि जैसा मेरे घर में बनता है वैसा ही बना रही हूँ मैं। कहाँ कहाँ इम्प्रूवमेंट हो सकते हैं मेरे बंगाली फ्रेंड्स मुझे आप बता सकते हो, योर सजेशंस आर वेलकम्ड. तो फिर मैंने ना यहाँ पर जो मूंग दाल होती है बिना छिलका की, इसको रोस्ट कर लिया है और मैं इसमें थोड़ी सी मसूर दाल भी ऐड करूँगी। khichdi में मैं थोड़ी मसूर दाल ऐड करती हूँ, नॉट ओनली दिस khichdi, कैसे भी khichdi में, तो मेरे बच्चों को अच्छी लगती है वो, तो इसलिए मैंने थोड़ा मसूर दाल ले लिया है। एंड ये तीन चीज़ें आप चाहें तो इन तीनों को इक्वल क्वांटिटीज़ में ले सकते हो, चाहे तो जो चीज़ आपको ज़्यादा पसंद आती हो। वैसे khichdi में दाल ज़्यादा चावल कम हो तो वो अच्छा लगता है। तो मैंने थोड़ी ज़्यादा मूंग की दाल ले ली, उससे थोड़ी कम मसूर दाल ऐड की थी एंड then फिर जितनी मसूर दाल है लगभग उतना ही मैंने चावल लिया है, तो यानी सबसे ज़्यादा मूंग की दाल मैंने यहाँ पर ले रखी है। और मूंग की दाल टोस्ट कर देने के बाद ये तीनों चीज़ों को मैं सोक होने रखूँगी। मैंने है ना पापड़ भी मंगाए थे, तो ये मूंग की दाल के पापड़ हैं एंड राजस्थानी पापड़ हैं। राजस्थानी पापड़ आर डेलिकेसी, बहुत अच्छे लगते हैं। यूजुअली लिज्जत के पापड़ मैं लाती हूँ जो उड़द वाले होते हैं, तो वो सानवी खुशी नहीं खाती, उनको थोड़े वो कड़वे लगते हैं, बट मूंग की दाल के पापड़ वो लोग खा लेते हैं।
जो केक है मेरा वो बेक हो गया था, तो मैंने इसको चेक किया है नाइफ़ से, नाइफ़ क्लीन आ रहा है। तो इसके बाद है ना, इसको आइडियली आपको ठंडा करना है। केक को हमेशा, केक भी और कुकीज़ भी हमेशा ठंडी करनी होती हैं, उसके बाद वो बेटर रिजल्ट देते हैं, वो सही टेक्सचर पकड़ पाते हैं। लेकिन हस्बैंड आ गए थे घर पे, चाय बन रही थी, तो फिर I was like ये मैंने चाय के लिए ही तो बनाया था, तो थोड़ा सा अभी सर्व कर देती हूँ। यानी मैंने गरम गरम काट दिया, आप देख सकते हो गरम गरम काटने में भी डिफ़िकल्टी होती है। And look at its texture, texture भी सही से नहीं बना है, एकदम सॉफ्ट है ये अभी, बिल्कुल सॉफ्ट, भाप निकल रही है इसमें से। तो हमेशा केक को बिल्कुल अच्छी तरह ठंडा हो जाने दें तो वो बेटर टेक्सचर पकड़ लेता है, लाइक ट्रू टेक्सचर आ जाता है उसका। फिर कट करें तो क्लीन कट्स आपको मिलते हैं और ईजिली कट हो जाता है। चाय वाय पीने के बाद मैंने जो खिचड़ी है वो सोख हो चुकी थी, धुल लिया है इसको और ये चढ़ा दिया है मैंने। तो जितनी खिचड़ी है उससे तीन साढ़े तीन गुना आप पानी डाल दीजिए और इसको सीटी लगाने रखूँगी मैं। ये जग के बारे में बहुत सारे दोस्त पूछते हैं, तो ये जेपी ब्रांड का है, मैंने ऑनलाइन नहीं लिया था, इसे लिंक नहीं है, लोकल स्टोर से लिया था, बट ब्रांड is JP. इसके बाद खिचड़ी में मैंने डाला है बे लीफ, एक हरी मिर्ची, थोड़ा सा नमक और हल्दी। वैसे थोड़ा सा यहाँ पे आप घी भी डाल सकते हो सो that ये ज़्यादा उछले नहीं, लाइक सीटी लगेगी ना तो बाहर नहीं निकले पानी। और इसको सीटी लगा लीजिए। और इसके साथ मैं बनाने वाली हूँ आलू दम। तो इसके लिए मैंने टमेटोज़ ले लिए हैं और अदरक है एंड हरी मिर्ची है। बिना लहसुन प्याज का खाना बन रहा है आज, तो इसको मैं पीस लूँगी। और फिर बाद में मुझे याद आया मुझे इसके साथ थोड़े से काजू भी पीसने थे, बट कोई नहीं, याद आ गया तो मैं इसमें अभी काजू ऐड करके भी पीस लूँगी। मेरे साथ वही है, मुझे जो चीज़ें चाहिए होती है ना कुकिंग में वो मैं अपने सामने रखती हूँ, तो इंग्रेडिएंट का टेंशन फिर हट जाता है। अ, फिर मैं सिर्फ प्रोसीजर पे ध्यान देती हूँ, नहीं तो फिर ये भी चाहिए वो भी चाहिए, तो उसमें फिर कई चीज़ें मुझसे मिस हो जाती हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े से मसाले ऐड कर दिए हैं, हल्दी भी डालनी थी बट हल्दी मैंने नहीं डाली क्योंकि उससे जो प्लास्टिक है ना, ये जो वाइट वाइट रिम है मिक्सी का, ये स्टेन हो जाता है, हल्दी मैं ऊपर से मिला दूँगी। ये जो मिक्स तैयार हुआ है इसके अंदर ऐड किया है मैंने थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, Bengalis use their bhaja masala, bhaja garam masala, something like that, please मुझे थोड़ा सा समझाइएगा। और थोड़ा सा फिर मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है आमचूर एंड then add कर रही हूँ मैं हल्दी। यहाँ पर पहले मैंने लाल मिर्ची का पाउडर, ज़ीरा का पाउडर, धनिया का पाउडर और हल्का सा सौंफ का पाउडर डाल डाला था जब पीसा था, और अभी ये वाले पाउडर मैंने ऐड कर दिए हैं। बेटर कलर के लिए थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर आप यहाँ ऐड कर सकते हो। और ये मसाला जो ग्रेवी है उसका बेस है ये रेडी हो चुका है। तो चलिए ग्रेवी बनाएंगे। हाँ, मैंने इसमें थोड़ा सा बाद में टेस्ट के लिए राजमा मसाला भी ऐड कर दिया था and it is completely optional.
आपका दिल चाहे तो ऐड करें, नहीं चाहे तो ना ऐड करें। राजमा मसाला ऐड कर सकते हो या छोले का मसाला ऐड कर सकते हो, तो इससे आलू दम में अच्छा टेस्ट आता है। मैंने थोड़ी सी फिर जो कश्मीरी देगी मिर्ची है इसका पाउडर भी मिला दिया एंड इसको भी साइड में रखेंगे, थोड़ा सा ये फूल जाएगा ना तो ग्रेवी बहुत स्मूथ एंड अच्छी बनती है। तब तक मैंने जो ये वोक है मेरा, ये आयरन का है, कास्ट आयरन नहीं है, ये आयरन शीट का वोक है और ये इंडस वैली ब्रांड से है। मेरे जितने भी कुकवेयर हैं ज़्यादातर इंडस इंडस वैली से ही हैं और इनका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा हुआ है। मेरा कूपन कोड भी है तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट उस कोड को यूज़ करके मिल जाएगा अगर आप ख़रीदने का मन बना रहे हो तो। ये बॉइल्ड आलू थे, इन्हें मैंने फ्लैश फ्राई कर लिया, मतलब तेज़ गरम तेल में फुल फ्लेम पे फटाफट से इनको कलर दे करके निकाल लूँगी मैं। उसके बाद ये जो तेल है ये ज़्यादा था तो इसे पहले मैं कम करूँगी और इसके बाद तड़का लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है बे लीफ और थोड़ा सा ज़ीरा। ज़ीरा की जगह आप चाहें तो पाँच फ़ोरन भी ऐड कर सकते हो। और इसके बाद फिर मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर वो जो ग्रेवी का मसाला बना करके रखा था ना वो। और अभी इसको भूनना है बहुत अच्छी तरह से, इसमें से तेल छूटना चाहिए, इसका कलर और खुशबू भी बदल जाएगा। मीनवाइल मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा इसमें नमक एंड थोड़ी सी शुगर। बंगाली क्विजीन में शुगर ऐड होती है and it taste a very nice you know element to the recipe. मुझे पर्सनली बंगाली फ़ूड बहुत पसंद है। तो यहाँ पर मैंने इसको वापस से ढक्कन लगा के पकाया जब तक तेल छूट जाए। और देखिए मसाला कितना बढ़िया हो गया है। एट this stage मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ आलू। अब आप चाहें तो ऐसे ही इसको थोड़ा सूखा सूखा भून लीजिए, वो सब्ज़ी भी अच्छी लगती है, बट मैं थोड़ा सा इसमें ग्रेवी करूँगी। मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर पानी और इसको उबालने के लिए रखेंगे। अच्छी तरह से सब्ज़ी उबलने लगेगी तो इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके। और इसके बाद फिर मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मटर। ये फ्रोज़न मटर है तो ये पहले से ही पके हुए हैं इसलिए इस स्टेज पे ऐड कर रही हूँ। आप फ्रेश मटर भी ले सकते हो, वो बिगनिंग में ऐड कर देना तो वो पक जाएंगे। और अब बस इसे मुझे पकाना है अच्छी तरह जब तक मेरी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी मुझे मिले। जो khichdi है उसको भी तड़का लगा रही हूँ, तो घी का तड़का लगाऊंगी। ऐड किया है मैंने घी के अंदर पंच फोरन, सूखी लाल मिर्चें, कटा हुआ अदरक। आप हरी मिर्ची भी काट करके ऐड कर सकते हो, मैंने बस मोटा टुकड़ा ऐड कर दिया है क्योंकि मुझे khichdi स्पाइसी नहीं करनी है। जो मिर्चियाँ मेरे पास है ना वो थोड़ी सी स्पाइसी हैं। इसके बाद फिर मैंने इसमें देगी मिर्च ऐड कर दी है और ये तड़का ऐड करेंगे khichdi के ऊपर। एंड khichdi तो भाई मेरे हस्बैंड की the most favourite चीज़ों में से एक है एंड ये वाली भी उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। ये कॉम्बिनेशन एक्चुअली बहुत यमी लगा खिचड़ी विद दम आलू। और ये देखो कैसी भुलक्कड़ हूँ मैं, मैंने ना पापड़ मंगाए थे ख़ास इसीलिए कि खिचड़ी के साथ पापड़ खाने में मज़ा आता है, और मैं बाद में पापड़ सेकना ही भूल गई। मैंने फटाफट से बस खिचड़ी सर्व करी एंड मुझे ये था कि मुझे रात का काम जल्दी रैप अप करना है, अभी किचन भी साफ़ करना रहता है, सुबह की तैयारी भी करनी होगी। एंड कब मेरे दिमाग से उतर गया, मैंने इन लोगों को बोल दिया कि यार तुम तीनों खाना खा लो। मैंने खाना नहीं खाया था, मैंने लेट खाया था, और जब मैं खाने बैठी तब मुझे लगा ओहो मिस्टेक हो गई, पापड़ तो भूने ही नहीं। तो हम लोग उस दिन डेकाथलॉन गए थे, तो उस दिन भी मैंने नहीं रिकॉर्ड किया और उसके बाद मैंने आपको व्लॉग में प्रॉमिस भी कर दिया कि मैं दिखाऊंगी। बहुत ज़्यादा कुछ सामान नहीं है, बट जब कह दिया तो फिर मैं दिखाऊंगी ही आपको। तो थोड़ी सी चीज़ें हैं ये। एक तो मैं अपने लिए लेकर आई थी जो सर पे बांधते हैं ना, ये माइक्रोफाइबर का होता है, हेड टावल जो होता है, एक ये लेकर आई थी मैं, सुंदर लगा था मुझे। सानवी खुशी के पास ऑलरेडी ये है, पर वो लोग यूज़ करते हैं तो मुझे देखकर ऐसा अच्छा लगता है, मतलब मुझे इसकी यूटिलिटी समझ आ रही थी, तो I thought एक मैं अपने लिए भी ले लेती हूँ। फिर ये सॉक्स लिए हैं मैंने, ये भी बस मेरे ही लिए है। एक्चुअली इस बैग के अंदर मेरा ही सामान है, क्योंकि बाकी सबके जो सामान थे वो लोग ले गए अपने अपने। और एक ये स्कर्ट है जो कि थोड़ी सी मुझे बड़ी आ गई है, आ, ये ऐसी वाली स्कर्ट है, you know it has a slit. ये मैंने क्यों लिया है, क्योंकि मैंने ये ली थी ये मोनोकिनी। अच्छा, जब मैंने ये दिखाया था ना तो आ, कुछ एक फ्रेंड्स को ऐसा लग रहा था कि स्विमिंग क्लासेस ज्वाइन करने वाली हूँ। मैं स्विमिंग क्लासेस नहीं ज्वाइन कर रही हूँ। एक्चुअली मैं किसी भी तरह की इस तरह की क्लासेस नहीं ज्वाइन कर सकती हूँ। I tell you, मैं पिछले आठ महीने से ज़्यादा हो चुके हैं कि मेरे हस्बैंड को मैं बोल रही हूँ कि मुझे जिम ज्वाइन करना है, योगा ज्वाइन करना है। मैं पहले योगा घर में कर भी रही थी तो, लेकिन वो हैं जो मुझे मना करते हैं। इस पर मैं थोड़ी देर बाद आऊँगी। पर मैंने ये स्विमिंग कॉस्ट्यूम लिया है। मुझे ना इतना ज़्यादा टेंशन हो रही थी, मुझे ऐसा नहीं चाहिए था जो रिवीलिंग हो, बट एक स्विम कॉस्ट्यूम चाहिए ही था because मैं जा रही हूँ वेकेशन पे। बहुत वक्त से आप लोग भी मुझे बोल रहे हैं कि Neelam go for a trip, और मैं ना पता है बहुत वक्त से कहीं गई ही नहीं हूँ इस तरह का रिलैक्स वाला जो रहता है। और मेरे हस्बैंड जब आए थे अपने कलीग्स के साथ, वो वो गए थे ना, तो वो जब आए थे तो तब से उनको ये ऐसा गिल्ट ट्रिप हो रहा था कि नहीं मुझे आ, मतलब आ, मैं फ़र्स्ट, वो उनकी लाइफ का फ़र्स्ट इंटरनेशनल ट्रिप था, तो he was like कि अरे यार मैं अकेला चला गया, I should have gone with Neelam, है ना। फिर मोनू भैया ने भी बोला तो, और मेरे को भी थोड़ा ऐसा था, तो उन्होंने फिर तभी प्लान बना लिया था। तो ये जो प्रोग्राम है, हम लोग कहाँ जाने वाले, क्या करने वाले हैं, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। बट ये जो प्रोग्राम है ये fully conceptualise and executed by husband ही है, तो ये उन्होंने मुझे भी नहीं बताया था। पूछने की बात तो बहुत दूर है कि मुझे कुछ ऑप्शन दिया हो, आ, मैं चूज़ करूँ कोई डेस्टिनेशन, उन्होंने खुद ही कर लिया था। मुझे काफ़ी बाद में उन्होंने बताया, जब एक्चुअली आइटनरी तैयार हो रही थी, होटल एंड एवरीथिंग, तब फिर उन्होंने मुझे बताया क्योंकि इतने घंटे यहाँ से वहाँ जाएंगे, फिर ये वो, तो उसमें फिर ज़रूरी है इतना ज़्यादा सरप्राइज़ भी फिर ना बाद में कभी कभी इतना सरप्राइज़ लेने के देने पड़ जाते हैं। तो उस ट्रिप पे जाने के लिए मैंने ये ख़रीदा है because water bodies में बहुत सारी जगहों पे एंट्री नहीं होती है अगर आपके पास प्रॉपर कॉस्ट्यूम नहीं हो। मैं अब्रॉड की बात नहीं कर रही, यहाँ पर भी हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी के फ़रवरी में कहीं पर गए थे घूमने, तो उनके पूल में एंट्री नहीं थी। वहाँ मोटा मोटा लिखा हुआ था कि अगर आपके पास कॉस्ट्यूम नहीं है तो पूल में एंट्री नहीं होगी। तो ऐसा होता ही है। तो मैं सोचा यार ये तो लगा ही रहता है तो एक ले ही लेती हूँ। तो मेरे को इतने if and but आ रहे थे दिल में कि ऐसी ना हो, वैसी ना हो, रिवीलिंग ना हो। वो नीचे से ऐसे छोटा फ्रॉक जैसा होता है वो तो बिल्कुल मुझे नहीं चाहिए थी, वो तो बहुत ही अजीब लगती है। पर वो आपके क्रॉच एरिया पे शार्प भी होता है ना, वैसी भी मुझे नहीं चाहिए थी। तो ये वैसी मिल गई जैसी मुझे चाहिए थी। सी अच्छी है ये। और ये नीचे का जो एरिया है वो पूल तक जाने के टाइम के लिए मैंने ये स्कर्ट ले ली है, क्योंकि मैं हूँ भाई थोड़ी ऐसी, थोड़ी ओल्ड स्कूल टाइप। और दूसरा फिर आती है मेरी बॉडी की बात। बहुत लोग यहाँ भी बोलेंगे आप ऐसी मोटी हो, ये हो, वो हो। तो एक सेकेंड, हाँ, तो ये तो थी मेरी चीज़ें। ये स्कर्ट मुझे एक्चुअली एक साइज़ छोटे करके लाना है। और इसके बाद फिर शर्मा जी ने भी शॉर्ट्स लिए थे, वो बैंडाना टाइप के भी लिए थे, दो थोड़ी बहुत चीज़ें और भी ली थी शानू खुशी और शर्मा जी के लिए, तो वो उन लोगों के पास अपनी अपनी है। एक टी शर्ट भी मैंने ली थी रस्ट ऑरेंज कलर की, तो वो तो मेरी wash and use and everything हो चुकी है। तो आ, मेरी बॉडी के बारे में बात कर रही थी मैं, यहाँ पर भी बोलेंगे। और मुझे तो ऑन एंड ऑफ ये कमेंट्स मिलते ही रहते हैं। इनफैक्ट लास्ट जो वीडियो गई थी जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था वो आलू गोभी की सब्ज़ी, तो उसमें मुझे किसी ने कहा था आपके हस्बैंड आपको कुछ बोलते नहीं हैं, इतनी मोटी हो, बाजू इतनी मोटी निकल आई है, और क्या क्या बोला था, कुब निकल गया है, तोंद निकल गया है, पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ था उसमें। तो मैं वही आपको बता रही थी थोड़ी देर पहले कि मैं खुद चाहती हूँ अपने ऊपर काम करना, बट मुझे डॉक्टर ने, I have इतना बड़ा डर्मोइड, ठीक है। अब डर्मोइड आप में से जिन लोगों को पता होगा तो वो जानते ही होंगे, नहीं पता होगा तो मैं बता देती हूँ। वो हैवी चीज़ें, मतलब जैसे सिस्ट हो जाता है ना ओवरी में, but cyst is actually water and fluid filled, पर जो डर्मोइड होता है इट इज़ वेरी हैवी, उसके अंदर हैवी एलिमेंट्स होते हैं। आप इसके बारे में थोड़ा गूगल कर सकते हैं ज़्यादा जानने के लिए। तो इससे क्या होता है ना, जैसे आ, जैसे पहले लैंडलाइन फ़ोन नहीं आते थे तो आप फ़ोन को तार से उठा लो तो वो कैसे ड्विंडल करता रहता है, तो उस तरह की हालत हो जाती है ओवरी की। एंड मैं बहुत वक्त से वेट कर रही हूँ, मतलब मैं गायनेक के टच में हूँ, जैसा वो बोल रहे हैं, जैसा हम लोग को समझ आ रहा है उस हिसाब से, तो मुझे रिमूवल का प्रोसीजर करना है, but I am waiting for the right time. तुम जब तक वो है मेरे ओवरी में मैं नहीं मूव कर सकती, क्योंकि बिल्कुल वही इस तरह लटकना, इस तरह जैसे फ़ोन लटकता है वही मेरी हालत है ओवरी की। तो मुझे डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली मना किया है कि वो जो पोछा लगाना वाला पोस्चर होता है ना, उसमें नहीं जाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो मैंने योगा की क्लासेस ली थी, तो फिर मेरे हस्बैंड को पता चला कि मैं योगा कर रही हूँ, तो उन्होंने मुझे डांटा कि ऐसे सीधे सीधे बैठने और खड़े होने का जो है वो करो। इसलिए मैं जब करती हूँ तो वॉक से ज़्यादा नहीं करती, क्योंकि वो थोड़े दिन के जोश में फिर लेने के देने पड़ जाएँ तो वो अलग बात है। तो I will get it properly removed, properly procedure wise सारी चीज़ें करने का मुझे है। तो मैं वही आपको बोल रही थी, she was saying कि आपके हस्बैंड आपको कुछ नहीं कहते, तो मेरे हस्बैंड ही तो मुझे कहते हैं कि मत कर, तू जैसी है मुझे पसंद है। तो मेरे हस्बैंड ही कहते हैं कि मत कर, जब ये सब ठीक हो जाएगा, आगे बहुत टाइम पड़ा है, उसके बाद कर लेना। तो मैं चाहती हूँ कि मैं करूँ, पर उन, उनको ये है कि नहीं, हेल्थ कम्स फर्स्ट, पहले ध्यान रखो। तो मेरे, और एक और चीज़, आपकी बाजू इतनी मोटी, देखो थोड़ा मुझे फ़ैट है, मैं इससे डिनाई नहीं करूँगी, मेरी कंडीशन भी है पीसीओडी एंड दूसरा मैं एक ही तरह के मूवमेंट करती हूँ, लाइक चलना फिरना, हाथ वाथ हिलाना, बहुत ज़्यादा मूवमेंट्स मैं नहीं कर सकती, तो उस वजह से थोड़ा बॉडी उस तरह की टोन है भी नहीं। बट मैं आपको सच्ची बताऊँ, मैं जिस तरह जब वीडियो शूट करती हूँ ना, जैसे अब मैं सामने बैठी हूँ तो मैं आपको उतनी मोटी नहीं लगूंगी जितने लोगों ने मुझे सामने से देखा है। वो लोग भी बोलते हैं कि आप वैसी नहीं दिखती जैसे आप वीडियो में दिखते हो, क्योंकि क्या होता है वीडियो में मैं पॉइंट फाइव में वीडियो रिकॉर्डिंग करती हूँ, तो आप अपने फ़ोन के पॉइंट फाइव में जाके खुद को रिकॉर्ड करें और साइड में खड़े हो जाएं। तो जब आप बिल्कुल साइड में खड़े हो जाते हैं ना, ऐसा होता है कि जो साइड साइड की चीज़ें होती हैं ना वो बड़ी बड़ी ऐसी दिखती हैं। लाइक आप पॉइंट फाइव में सेल्फी भी लो तो आपको लगेगा जो साइड वाला बंदा है वो ज़्यादा मोटा है, उसका फेस बड़ा आ गया, जबकि बीच में जो लोग हैं वो पतले पतले दिखते हैं। तो जब मैं वहाँ खड़े होकर कुकिंग करती हूँ और मैं साइड में ही रहती हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ आपका ध्यान उस पर रहे, कढ़ाई में अंदर जो प्रोसीजर चल रहा है, तो फिर आपको लगता होगा कि बाजू कितने मोटे हैं। तो है यार, मैं पाँच फुट साढ़े पाँच इंच की हूँ, मेरा थोड़ा हाइट वाइट है, थोड़ा बॉडी वॉडी भी है, तो मैं वो डिनाई नहीं कर रही। एंड I know आपने मेरे अच्छे के लिए ही कहा होगा, और अच्छा तो है ही ऑब्वियसली कि थोड़ा एक्शन में जाया जाए, बट हर लोगों की कंडीशन वैसी नहीं होती है। कौन चाहता है अपने लिए, लाइक हर कोई अपने लिए बेस्ट ही चाहता है, तो I am no exception. दूसरा, पिछले वीडियो में ना कुछ एक ऐसे कमेंट भी थे, बुड्ढी, तीनों बुड्ढी एंड भूतनी। लाइक मैं समझ सकती हूँ मेरी एज हो रही है, तो कुछ लोग जो जवान हैं, नए नए ट्वेंटीज़ में आए होंगे, उन लोगों के लिए हम बुढ़े ही हैं। जब मैं भी यंग थी तो मैं भी फोर्टीज़ के लोगों को आंटी ही बोलती थी, एंड it's totally understood. जब आप फोर्टी में आओगे तो आपको लगेगा कि नहीं यार, तो वो उस वक्त रियलाइजेशन आती है। तो पर ऐसा तो नहीं है कि एज किसी को नहीं होती, जो आज जवान है वो भी कल तीस चालीस पचास साठ के होंगे ही। तो ये बुड्ढी को इतना हिलेरियस टर्म क्यों समझ रखा है? मैं दिख रही हूँ तो दिख रही हूँ, मेरी गर्ल्स भी उसको बुड्ढी दिख रही हैं, तो that's a clear symptom of जल कुकड़ी सिंड्रोम। मेरा है ना ऐसा मन हुआ आज आपके साथ बैठ के बात करने का, पिछले बहुत वक्त से मैं ऐसे कैमरा के सामने नहीं आ रही हूँ, मेरी थोड़ी तबीयत भी ठीक नहीं है, कुछ एक चीज़ें जो हो रही हैं, कुछ एक क्या हज़ारों चीज़ें हो रही हैं, मेरा मन तो करता है कभी कभी आपको बता दो, बट फिर वही है, मैंने है ना बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को, पहले मैं ऐसा करती थी जैसे मतलब जैसे चल रहा है मुझे लगता था व्लॉग यानी कि सब कुछ ही बता दो, तो अभी भी वैसा ही है जो है जैसा है वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन now I wait कि वो चीज़ें हों तो आपको दिख जाएगी, तो वो अच्छा लगता है। पहले से मैं बता दूँ और फिर कोई भी रीज़न रहा हो कि वो चीज़ नहीं हुई, पर कुछ लोग ऐसा लगता है कि अरे तुमने तो व्लॉग के लिए, व्यू के लिए ऐसा बोला, पर कभी-कभी चीज़ें आप प्लान अलग तरीके से करते हो, चीज़ें होती वैसे नहीं है, तो फिर बाद में बेकार मजाक सी हो जाती है, तो इसलिए मैं नहीं बताती।
जैसे लास्ट समर वेकेशन गए हैं तो मैंने शायद ज़िक्र भी किया था आपसे कि पूरी फैमिली का गोवा जाने का प्लान है, बट वो भी नहीं हुआ। अभी सितंबर के लिए भी कुछ प्लान हो रहा था, बट मुझे वो भी थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है। तो इसलिए ये जो ट्रिप है इसका भी जब टाइम आएगा तो जब होगा तो आपको सब कुछ दिख ही जाएगा। सिमिलरली मेरे हेल्थ लेवल पे भी और भी कई सारी चीज़ें हैं, वो जब होंगी, जब प्रॉपरली मैं वहाँ उस पोजीशन में होंगी, उस प्रोसीजर में होंगी, तो आपको तब तो पता चल ही जाएगा। तो पहले से बता बता के मुझे चीज़ों को बेकार में हाइप अप नहीं करना है।